हेलो दोस्तों, दिवाली स्पेशल आज हम बनाने जा रहे हैं बेसन की बर्फी, बेसन की चक्की, जो बहुत ही डिलीशियस बनने वाली है। हमारे यहाँ इसे चूरमा भी बोला जाता है राजस्थान में। आपके यहाँ इसे क्या बोलते हैं कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये बहुत ही डिलीशियस है, इसे एक बार खाओगे तो आपको बार बार खाने का मन करेगा, मुंह में घुल जाएगी लेते ही। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, एकदम से मक्खन जैसी सॉफ्ट ये बर्फ़ी बनेगी अगर आप इस तरह से बनाओगे तो। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले आपको गैस पर एक कढ़ाई लेनी है और इसमें हम ऐड करेंगे देसी घी। मैंने यहाँ पर 300 ग्राम देसी घी लिया है। घी को हम गर्म होने देते हैं। जब आपका घी हल्का गर्म हो जाता है तब आपको इसमें ऐड कर लेना है बेसन। 400 से 500 ग्राम के करीब बेसन मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ। और ये जो बेसन मैंने लिया है वो नॉर्मल बेसन नहीं है, थोड़ा मोटा दरदरा पीसा हुआ ये बेसन है। आपको ये मार्केट में भी मिल जाएगा अलग से बर्फ़ी बनाने के लिए, या फिर आप इसे इस तरह से थोड़ा मोटा दरदरा बेसन को पिसवा भी सकते हैं चने की दाल से। और अब हम इस बेसन को घी में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये जो बेसन है वो स्टार्टिंग में सारा घी अपने अंदर ऑब्जर्व कर लेगा, लेकिन जैसे जैसे ये पकता जाएगा वैसे वैसे ये घी छोड़ देगा। इसलिए आपको इसे मिक्स करने के बाद लगातार बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाते रहना है, इस तरह से लगातार चलाते हुए। दोस्तों, घर पर मिठाई बनाना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो सकता है, लेकिन घर की बनाई हुई मिठाई एक बार आप खा लोगे ना तो आपको बाहर की मिठाई खाना बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि घर की मिठाई बनी हुई बहुत ही टेस्टी बनती है और एकदम शुद्ध चीज़ों से बनी होती है, जिससे आपको श्योरिटी रहती है कि ये मिठाई आपकी हेल्थ के लिए ख़राब नहीं है। आप अच्छे से इसे खा सकते हैं बिना किसी टेंशन के। और अगर आपको मीठा कम ज़्यादा पसंद है तो उस हिसाब से आप कम मीठा करके भी इस मिठाई को बना सकते हैं, जो बहुत ही डिलीशियस बनेगी। जैसे जैसे आप इस बेसन को पकाते जाएंगे लो फ्लेम पर, वैसे वैसे ये जो बेसन है वो अपना घी छोड़ता जाएगा और पकता जाएगा। इसका धीरे धीरे कलर भी चेंज होगा। तो इसे पकाते हुए लगभग 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। बिल्कुल लो फ्लेम पर हमने इसे पकाया है और आप इसका टेक्सचर देख पा रहे हैं कितना पहले से ज़्यादा टेक्सचर चेंज हो गया है। और अभी इसे पकने में थोड़ा टाइम और है। आप देख पा रहे हैं कितना फ्लफ़ी टाइप का ये बैटर हो चुका है। इसे हम थोड़ा सा और पकाएंगे हल्का बादामिया कलर आने तक। इस पूरी रेसिपी का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट यही है कि आपको इस बेसन को अच्छे से पकाना है। अगर कम पका लेंगे तो भी अच्छा टेस्ट नहीं आएगा और अगर आप इसे ज़्यादा पका लेंगे तो अच्छा टेस्ट बिल्कुल नहीं आएगा। तो इसलिए आपको इसे अच्छे से पकाना है और एकदम सही तरीके से पकाना है, ना ज़्यादा ना कम। अभी आप देख पा रहे हैं ये जो बेसन है वो ऑलमोस्ट पक गया है, इसका कलर भी चेंज हो गया है और इसमें पकने की खुशबू भी आने लगी है। तो इसमें आपको ऐड कर लेना है चुटकी भर हल्का सा फूड कलर। मैं यहाँ पर ऑरेंज फूड कलर ऐड कर रही हूँ, जिससे हमारी बर्फ़ी में एक अच्छा कलर आ जाए। और ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसके बिना भी ये बर्फ़ी बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर हल्का सा फूड कलर ऐड किया है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और मिक्स करने के बाद आप देख पा रहे हैं इसका थोड़ा कलर और ज़्यादा चेंज हो गया है।
पहले से थोड़ा सा डार्क लग रहा है कलर डालने की वजह से। और अभी हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी के छींटे, जिससे क्या होगा, इसका जो टेम्परेचर है वो थोड़ा कम हो जाएगा। और इस तरह से पानी के हल्के छींटे डालने से ये जो बेसन है वो दरदरा हो जाएगा, जिससे आपकी जो बर्फ़ी है वो एकदम दानेदार और बिल्कुल सॉफ्ट बनेगी, एकदम जमेगी नहीं ठंडी होने के बाद। नॉर्मली आपने नोटिस किया होगा कि जब आप घर पर बेसन की बर्फ़ी बनाते हैं तो वो जमने के बाद बहुत ज़्यादा टाइट हो जाती है और जब आप मार्केट से बर्फ़ी लाते हैं तो वो ठंडी होने के बावजूद भी सॉफ्ट रहती है। तो इसी ट्रिक की वजह से वो सॉफ्ट रहेगी, क्योंकि जो दाना है वो बेसन का मोटा हो जाएगा, पानी डालने की वजह से फूल जाएगा और आपकी जो बर्फ़ी रहेगी वो दानेदार और बिल्कुल सॉफ्ट रहेगी। और भी चीज़ें हैं जो मैं आपको धीरे धीरे आगे बताते रहूँगी, तो आप इन सभी चीज़ों को नोट कर लीजिएगा, ध्यान दीजिएगा सभी चीज़ों पर, जिससे आप एकदम परफेक्ट बर्फ़ी बना करके तैयार कर सकें। तो बेसन हमारा पूरी तरह से पक करके तैयार हो गया है। अब आपको इसमें ऐड करना है खोया, यानी कि मावा। मैंने यहाँ पर ढाई सौ ग्राम मावा लिया है। मावा को मैंने यहाँ पर अच्छे से मैश किया हुआ है और जब आप इसमें मावा डालें तो मावा डालने के तुरंत बाद आपको गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है, क्योंकि अभी कढ़ाई भी बहुत गर्म है और जो ये भुना हुआ बेसन है वो भी अच्छे से गर्म है। तो आप इसमें जब मावा डालेंगे तो वो अपने आप अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अभी आप देख रहे हैं किस तरह से इसमें बबल्स आ रहे हैं। धीरे धीरे ये अपने आप अच्छे से मिक्स हो जाएगा। बस आप इस तरह से गर्म कढ़ाई में अच्छे से मिक्स करते रहें और ये अच्छे से पक भी जाएगा मावा। कुछ देर के बाद आप देख पा रहे हैं मावा जो है वो बेसन के साथ अच्छे से मिक्स हो चुका है, बहुत ही अच्छा टेक्सचर हो गया है इसका। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे एक चम्मच इलायची पाउडर। मैंने यहाँ पर थोड़ी सी चीनी डालकर इलायची को, हरी इलायची को पीस कर ये पाउडर बनाया है, वो आपको इसमें ऐड कर लेना है, जिससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। साथ ही मैं ऐड कर रही हूँ थोड़े से ड्राई फ्रूट। ड्राई फ्रूट में आप कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं जो भी आपको पसंद है। मैंने यहाँ पर काजू और पिस्ता ऐड किए हैं। जब बीच बीच में ये हल्के ड्राई फ्रूट आते रहेंगे तो ये और अच्छा टेस्ट देंगे आपकी इस बर्फ़ी को। और थोड़े से पिस्ता मैंने अलग से छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ कर रखे हैं, जो हम बर्फ़ी के ऊपर डालेंगे, जो अच्छे भी लगेंगे और उनका टेस्ट और फ्लेवर भी अच्छा आएगा। अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं जायफल। ये इस तरह का जायफल होता है, इसे हम चुटकी भर इसमें कद्दूकस कर लेंगे, जिसका फ्लेवर अच्छा आएगा इस बर्फ़ी में। बेसन की बर्फ़ी में जायफल का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, तो फ्लेवर के लिए हम इसमें चुटकी भर ये जायफल ऐड कर रहे हैं। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद ये जो बेसन का जो मिक्सचर है वो रेडी हो गया है बर्फ़ी बनाने के लिए। इसे हम एक अलग बर्तन में ठंडा होने के लिए निकाल लेंगे। इस बेसन के मिक्सचर को हम साइड रख देते हैं और आगे की प्रोसेस करते हैं। आगे हम इसी कढ़ाई में चाशनी बना लेते हैं इस मिठाई के लिए। तो यहाँ मैंने ऐड की है चीनी। मैंने यहाँ पर 500 ग्राम चीनी ऐड की है। अगर आप मीठा कम खाते हैं तो कम चीनी भी ऐड कर सकते हैं, 400 ग्राम भी ऐड कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें ऐड कर लेंगे पानी। चीनी का हाफ हमें इसमें पानी ऐड करना है, यानी कि 500 ग्राम चीनी ऐड की थी तो हम इसमें 250 ml पानी ऐड कर लेंगे और चीनी को हम मेल्ट होने तक पका लेंगे इस तरह से चलाते हुए।
और जब आपकी चाशनी अच्छे से मेल्ट हो जाती है तब आपको इसे लगभग दो मिनट के लिए और पका लेना है। एक से दो मिनट के लिए हम इसे और पका लेंगे, ज़्यादा भी नहीं पकाएंगे और कोई तार की चाशनी भी नहीं बनानी है। बस आपको इसे चाशनी के मेल्ट होने के बाद एक से दो मिनट और पका लेना है। और एक से दो मिनट पकाने के बाद गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे और इस चाशनी को हम ठंडा कर लेंगे। जब आपकी चाशनी अच्छे से ठंडी हो जाती है पाँच से दस मिनट के बाद, तब आपको इसमें ऐड कर लेना है जो बेसन का मिक्सचर हमने पहले बना करके तैयार किया था, वो आपको इस चाशनी में ऐड कर लेना है और मिक्स कर लेना है। दोस्तों, ये इस रेसिपी का सेकंड मोस्ट इम्पोर्टेंट टिप है कि आप चाशनी और बेसन के मिक्सचर दोनों को ही ठंडा करने के बाद ही मिक्स करें। अगर आप इसे गरम-गरम मिक्स कर लेंगे तो इसका मॉइस्चर ख़त्म हो जाएगा, जिससे आपकी बर्फ़ी सॉफ्ट नहीं बनेगी, हार्ड हो जाएगी, जो अच्छा नहीं लगेगा, टेस्ट भी अच्छा नहीं आएगा। इसलिए आप इसे ठंडा करने के बाद ही मिक्स करें, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। और मिक्स करने के बाद आपको ऐसा लग रहा हो कि अरे यार ये तो पूरी मेहनत ही ख़राब हो गई, ये तो बिल्कुल ख़राब हो गया, कितना लिक्विड हो गया, ज़्यादा चाशनी डाल दी, ऐसा कुछ नहीं है। जो बेसन के मोटे-मोटे दाने हैं, जो हमने मोटा बेसन लिया था स्टार्टिंग में, वो अब काम आएगा। जो बेसन के दाने हैं वो अपने अंदर सारा मॉइस्चर ऑब्जर्व कर लेंगे, यानी कि जो बेसन के दाने हैं वो फूल जाएंगे, जिससे आपकी बर्फ़ी भी सॉफ्ट रहेगी, दानेदार भी रहेगी और आपका टेक्सचर है वो भी एकदम परफेक्ट हो जाएगा। इसमें हम ऐड कर रहे हैं केसर, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके पास है तो डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर फ्लेवर के लिए, अच्छे फ्लेवर के लिए केसर ऐड कर रही हूँ। मैंने गर्म पानी में थोड़ी सी केसर भिगो करके रखी हुई थी, वो हम इसमें ऐड कर लेते हैं और मिक्स कर लेते हैं। अब आपको इसे घंटे दो घंटे के लिए रख देना है साइड में, भूल जाना है एक से दो घंटे के लिए इसे आपको। पहले मैं नहीं बताती हूँ, पहले हम इसे दो घंटे के लिए रख देते हैं, जिससे ये अच्छे से सेट हो जाए, इसका टेक्सचर सही हो जाए, इसका कलर भी और अच्छा सा आएगा। तो इसे हम दो घंटे के लिए रख देते हैं। और दो घंटे के बाद अरे वाह, जादू हो गया। आप सोच रहे होंगे कि इसने बदल ही दिया, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। दो घंटे के बाद ये ऐसा ही हो जाएगा, इसका टेक्सचर भी ऐसा हो जाएगा, इसका कलर भी ऐसा होगा। और ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल ठंडा हो चुका है और बहुत ही सॉफ्ट है ये मिक्सचर। ये पहले से और ज़्यादा दानेदार हो गया है क्योंकि बेसन के सभी दानों ने अपने अंदर मॉइस्चर को ऑब्जर्व कर लिया है, जिससे ये बिल्कुल सॉफ्ट और दानेदार हो गया है। अब आपको इसको बर्फ़ी के लिए सेट कर लेना है। तो आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं जो भी आपके पास है, आप कोई थाली, ट्रे कुछ भी ले सकते हैं। मैंने थाली ली है जो नॉर्मली सभी के घर पे मिल जाती है। इसमें हम इसको ऐड कर लेंगे। थाली में सारा मिश्रण निकालने के बाद अब आपको क्या करना है, इसे आपको ज़ोर ज़ोर से दबाना नहीं है, हल्के हाथों से इस तरह से आपको पूरी थाली में फैला देना है। ज़ोर ज़ोर से दबाकर इसको सेट नहीं करना है, हल्के हाथों से सेट करना है, बिल्कुल हल्के हाथों से। इस तरह से हल्के हाथों से सेट करने से इसके बीच में हवा बनी रहती है, जिससे आपके बर्फ़ी के टेक्सचर में और ज़्यादा सॉफ्टनेस आती है।
और इसके ऊपर से हम बारीक कट किए हुए पिस्ता ऐड कर लेंगे। इस Barfi में पिस्ता का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है और बढ़िया भी लगता है देखने में। इसे हम एक से दो घंटे के लिए और सेट होने के लिए रख देंगे, उसके बाद ही हम इसे कट करेंगे। और दो घंटे के बाद ये जब ये पूरी तरह से जम जाए, अच्छे से सेट हो जाए, तब आपको इसमें इस तरह से कट कर लेना है। आप किसी भी साइज़ और शेप में कट कर सकते हैं, जैसा आपको खाना पसंद है। मैं इसे स्क्वायर शेप में कट कर रही हूँ, जैसे मार्केट में मिलती है, मार्केट वाला लुक देने के लिए। और आप इसके ऊपर सिल्वर वर्क भी लगा सकते हैं, जो नॉर्मली मार्केट में आपको मिल जाएगा, लेकिन वो अनहेल्दी होता है तो मैं नहीं लगा रही हूँ। Barfi को कट करने के बाद अब मैं आपको इसका टेक्सचर भी दिखा देती हूँ कि कितनी सॉफ्ट ये Barfi बनी है। ये देखिए, जैसे ये हाथों में आसानी से टूट रही है, वैसे आपको ये होठों से टूट जाएगी। आपको दांतों की ज़रूरत ही नहीं है, बिना दांत वाले लोग भी इसे आसानी से खा पाएंगे। बहुत ही सॉफ्ट है, मुंह में लेते ही घुल जाएगी और टेस्ट में तो इसका कोई जवाब ही नहीं है। आप इस Barfi के दीवाने हो जाओगे, इतनी ज़्यादा बढ़िया ये बेसन की बर्फ़ी बनी है। इस वीडियो को रिकॉर्ड करते हुए मेरे मुंह में भी पानी आ रहा है, तो इसलिए मैं तो जा रही हूँ इसे खाने के लिए। तो आप भी इस दिवाली इस रेसिपी को ट्राई करिएगा। और हाँ, जानती हूँ कि ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई है, लेकिन सभी जानकारी देना मेरा फ़र्ज़ है, इसलिए थोड़ा सा सपोर्ट करिएगा। बहुत मेहनत लगती है एक वीडियो को बनाने के लिए, पूरा एक दिन की मेहनत लगती है, तो थोड़ा सपोर्ट करिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करिएगा इस रेसिपी को। मैं मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।